नमस्कार दर्शेकमित्रों Medical Plus कारेक्रमा हुँ कुमार बारोट आप सवनू स्वागत करूछू दर्शेकमित्रों आपडे Medical Plus कारेक्रमा दर एपीसोड मा कोईकने कोईक नवा रोगों विशे चर्चा करतावाई यह शिये परन्तो आजनों आपीसोड थोड़ोक खास जे वूमन पन छे आनि साथे साथे तेओ घर ने ओफिस बनने संबाले शे पड़न तो तेम छता मैलाओ पोताना स्वास्थे माटे क्यांक ओची जागूत होई तेओ पन जुआ मलतु होई शे मैलाओनी समस्याओनी जो बात करे तो खास करीने टीनेज मां मासिक शरू थाए त्या आरे मासिक जे चे त्या आववानु बंद थाए जैने मेनोपोस काये चे त्या सुधी मां अनेक चडाओ उतारों मां थी महिलाओ पसार थती होई शे करनके मासिक नो सीधो संबंध होर्मोनल इम्बेलेंस साथे पण होई शे तो आजे आपने महिलाओनी खास करीने मासिक सं चे तेवा रोगों विशेनी पन चर्चा करेशू आ माटे अमारा स्टूडियो मां अमें आ मंत्रीत करेया चे जानिता गाइनेकलोजिस्ट डॉक्टर हेतल बेंड पाटोलिया तथा जानिता होमेपेथ डॉक्टर स्निहा बेंड मजमुदार तो हुँ आ बनने डॉक्टर्स अमारा स्टूडियो मां स्वागत करो चूँ सवति पहला हुँ डॉक्टर हेतल बेंड ने प्रश्न पूछिशू के हेतल बेंड जे में वाद करी के सामाने रिते टीनेज थी बहनों मां मासिक नी शरुआद थाई जाएचे आजे मासिक नी शरुआद नो जे तमक को होईच त्यारे तेमने केवु मार्कदर्शन पूरुपाडवु जुईए नमस्ते जारे पीरियड शरु थाई ए पीरियड ने अक्चुली मेनार्की केवामा आवेचे यूशुली मेनार्की नो टाइम 10 येर्स थी लईने 16 येर्स सुधी नो होई छे पन जो 16 येर्स सुधी माँ पीरियड शरु ना थाई तो डॉक्टर नी सला लेवी जोई है अने बत्ताबू जोई है अब आजकाल तो जोवामा आवेच है के पीरियड थोड़ा वेला शरु थाई रहाया छे एटले 10 ती 11 वरश नी उमरे आ मेनार्की शरु थाई जतू एउ ते दीकरी एटली बदी घबराई जती होई छे औने रड़वा मांडे छे औने एटला बदा कॉम्पलेक्सिस फील करे छे एउ ना थाऊ जोई है पेले थी एने आ पीरियड शूँ छे एनी फिजियोलोजी शूँ छे एबाबत नी जान होवी बखुबत जरूरी छे आ अने 10 येर्ज नी आस पास 10 to 14 यूजूली ए शरू थतू होई छे पीरियड जे नॉर्मल वस्तु केवाई आवी रिते ब्लीडिंग थाए एमां ब्लीडिंग मां शूँ ध्यान राखवू जोई है के वी रिते पैड्स वापरवा जोई है एपन एनी जानकारी औने एनी आज भास पासे आविशके स्निहाबेन बहने जे वाद करी के तेमने खरेकर एजुकेशन आपकू आवा वक्तिया जे स्कूलों मां तो एजुकेशन आपवाम आवे छे परंतु जो वाद करें तो पेरेंट्स जेशे तेमना मांटे कोई खास आवो प्रोग्राम उभो करवो जोई है चौकस्ति करो जोई है पैरेंट्स माटे करनके इमा मम्मी नो बहुत मोटो रोल होई छे इतले बहन पणियों पासे तो गोणु बदू जानता जो होए छो करियों पंशता है साच्चू मार्क दर्शन और मम्मी जापी शके इतले एन जो एक प्रकार नी एवी अवेर जोई है कि आप जोई है जोई है प्रोटीन चे आयन चे आप अब दी बस्तों नू पन मांग दर्शन जो मम्मी ना प्पाम आवे तो ए प्रकार नू रेसिपीस बनावी ने आपे चोकरियों ने अने शम्जावी पन शके कि आशने माटे जरूरी इसे बिलकुल बहुँ दोक्टर से कि जे पायानू मार्ग दर्शन छे खास करीने टीनेज चोकर के जारे मेनार्की निवाध करीके जारे पीरेड शरू थता होई त्यारे आ मार्ग दर्शन बहुँज महत्व नू बनी रहे चे जेती करीने तेमने आगण कोई तकलीफ न पड़े डोक्टर हेतल ब तो यूशुली मासिक थोड़ू गणू इरेगूलर एटले के यूशुली 21-35 डेज नी वच्चे पीरियोड आउतो होई चे तो प्लस माइनस 7 डेज इस ओके जो आना थी वधारे इरेगूलारिटी होई तो खास सला लेवी जोई है बीजो प्राबलम होई चे वधारे आव तो यूशुली आ त्रोण समस्याओ मासिक थोड़ू कॉमन होई चे जी डॉक्टर स्नेहा बेन आपड़े होमेपथी नी जो बात करी तो एवा कया कारण हो होई चे के जरने लिदे थे इने मासिक और नियमित थतु होई चे साउथी पेल आपड़े अनी चर्चा करिए होमे दरेक शरीड मां थता रोग जे छे एमां साइको सोमेटिक रिजन्स होई चे गणिवार इमोशनल डिस्टर्बंस चानके आपने आखी होर्मोनल सिस्टेम जे छे बहुत सेंसिटिव सिस्टम चे तो प्रकानों स्ट्रेस से इमोशनल इंबैलेंस था है कोई पन समाचार आव चे अने गणिवार पोशन पर उचु होए एने कारणे पर मासिक उचु हो तो गणिवार वजन वधार होए टीनेज मां ओबेसिती ना अजक्काल बूज प्राब्लेम्स जोवा माणे छे चोकरियों मां कानके खाब यह नी रॉंग हैबिट्स ने कारणे तो एने कारणे पन जह वजन वधार हए तो मासिक उचु जोवां माले छे तो तमें जे आपने अनियमेत्ता के नी यही आपड आत करने हॉम्यपैथि में कि आमियूपैथि में होहीं किवी सार्वार आपपा मा होती होए न स्पर उसकाल खो तो ते अखति जो अनियमीत मासिक हो इतो अने माटे अमारमार बहुत सरस मेडिसिंस छे एक पल्सेटिला नमनी मेडिसिंस छे जो वोमन्स रमेडि कहिए छे एमें यूजवली आपता हो ये पछी ते उप्रांद अलग-अलग लक्षन अने लक्षन एकता हो प्रमाणे जेते ओम्योपतिक डॉक्टर पास से जाओ तो ये तमने इनी मात्रा कही आपी अने कितला प्रमाण मारेपीटेशन आप वो ये प्रमाण तमने आपी शके वधारे पड़ तो प्रोट्रेक्टेड पेडियर्स ये वाके खुब लाभूमासिक चालतू हो और वधारे पड़ सतो होऑ तो μου अमाचे हमेरे प्लोड बॉक्रीड ब्लॉड जतू है तो एमं माठै में फॉस्फचंफरस से कालक्र इया चाही मैडियी रातसे आप टांट होई जो क्लॉटिञ हिसों बड़ने ऑने डिक्रौँपई मस अचेण हो Ebay होसा magnitude ये भूर्वेतीशन इसी मासिक मा एक मासिक नीजे साव उच्छू आउँ तेमा वधू पड़तू वजन अने तेजरी ते सामे वधू साव बहु वधार पड़तू ओचू वजन अब बन्ने नों क्यांक ने क्यांक समा विश्टाईजे तमारे पासे क्लीनिक में जारे पेशेंट आवे एक दिक्री एवी छे के जैनुँ वधारे पड़तू ओचू अने एक दिक्रेवी छे के जैनुँ वजन वधारे पड़तू अने एन्ने डाइटिंग करवानी फरज पड़तियों होँ छे तो आ बन्ने परिस्तिति मां तमें के विरिते डील करों शे जैने वजन ओछू छे एने मात्र वजन ओछू पच्छी मालनुट्रिशन पण छे ए पण जोवातू हाई छे अने एनुट्रिशनल स्टेटस बिल्ड करवू बहुज महत्वनू छे एनो मतलब ए पण नथी के एने हाई कैलोरी डायेट आपो पण एने हाई अने नुट्रिशनल वाल्यू आड़ू डायेट आपो जोई है नौट ओनली कैलोरी डेंस जेनू वजन वधारे छे एने चोकस पड़े वजन उतारवानू ज छे एटले एने डायेट मॉडिफिकेशन आपो ज पड़े हवे डायेटिंग इस आउट बट डायेट मॉडिफिके अने नुट्रिशनल द्यान राखो तो ज तमने लॉंग टर्म वेट लॉस पड़े अने ए वेट लॉस सस्टेन पन थाई पन वजन ओछू होई के वधारे होई एने प्रमाणमा लाबू तो खुबज महत्वनू छे पन ए लाववा वक्ते खास द्यान ए राखवानू के आघीज महत्वनी बात करी के नुट्रिशनल डेफिशनसी उभी न थावी जूए श्नेहाबें के वो डाइट सामाने रेते यंग गल्स के टीनेज के यंग गल्स से तेलों कोई सामाने एवरेज के लेवो जोई कोई तकलीफ चैके या पच्षी नी बाच्छे एवरेज तो एमने रेगुलर एक तो आपड़ा जे खोराक होई छे मा प्रोटीन नी सामने ते बहु उनब जनाती होई छे एलोको ए प्रोटीन वधारे लिवा जोए रेगुलर डायेट मा एलोको ए स्प्राउट से ड्राइफरूट से बदू आड करी पनीर ए बदू आड करी ने हाइलो इज मिशकी लिवा वा शी ने बदू फ्रूटा न कि अःड करें परने बीस से बदू लेखे से शेगान ने यह सरीटिंबल आनो खोराक मां मुख्यत्वे उमेरो करवो जुए, शाक भाजी छोकरियों नथी खाती होती, शाक बहु उचु खाती होई छे तो शाक खावनी पन टेव पाडवी जुए, जेती करने हाई फाइबर पन जाए शरीड मां, तो युजवली आनू जो कॉम्बिनेशन अपने मैक पन चणा आपिये का तो चणा ने गोण आपिये फोड़ू एक डब्बा मां तो एपन खुब जरूरी इशे वी जो टेव पाड़ी होई, तो खरे खरे खुबत सारे ले जी बेज़ुली डॉक्तर हेतल वेंड, एक बीजी पन समस्या जोओ मलते होई छे के पीरेड़ वक्त पीरेड वक्ते थोड़ो घणो दुखाओ अथवा डिसकमफर्ट थाऊ ए टोटेली नॉर्मल प्रक्रिया छे काणके त्यारे यूट्रस जे अंदर ब्लड अने जेका यूट्राइन लाइनिंग छे एशेड करवानी ट्राई करे छे एटले एक कॉन्ट्राक्ट थासे जिया रोजिन दा काम ना करी शकिये, स्कूले ना जाई शकिये, कॉलेज अटेंड ना करी शकिये, तो चोकस पने एनी सारवार जरूरी जचे आना मुख्य कारणों होई एमा एक छे इन्फेक्शन विच इस वेरी वेरी कॉमन एटले जो इन्फेक्शन होई तो आ दुखाओ वध बिल्कुल, बिल्कुल, बहुज सरसे ते आप या वाज जनावी, स्निया बेन ने पुझेश के अत्यारे सामें देते हुजवा मल तो हैशे के दुखाओ थाए, शरे ना कोई भाग नो दुखाओ, फक्त बेनों नी वात नरी, तरा पेन किरल लेलो, अवे पेन किरल लेवी अवे तो एडवाइजेबल छेज नी वारम वार, हाँ, क्यारेक जरू पड़े, डेफिनेटली लेता हुज़े पन अवे तो हेतल बेन पन इवात स्वभाइक छे के येलोपाथी, डॉक्टर से येलोखो पन कहता हुज़े के वारम वार, पेन किरल नो उप्यों करो ते हिता तो होमियोप्ति में पन की दवाओ चासाद के मासिक ना दुखाव वगते उप्यों की साविट्थाई शके है पर होमियोप्ति में अमारी जे दवाओ चे, चिमके पेट में दुखावाओ थतों होए और माम पेट दबावी ने आगण बेसी रती होए तो आमें एने माटे अभिनोगम कोलोसीननि चुटन हो Etina 2 नीचे निचे न भागमाने पऔगड़ ने भुदू पन तु मोख़ दुखते चुरियक पूरsome मेडिसिन चे क्युप्रम मेटलिकम चे पेट माण होला रहतborी हो बत्परेक थे मेडीसिन मेडिसिन चहें मुह Cantonese बाइक बहुत सिवियर थातू है तो लो बैक थाया करतू है कि पाच्छावल बैक थी माधी ने पैल्विस तो दी पेह नक्षू आखू आऊतू है तो अने माटे पन हमारी पास है काली कार्प छे काली बाइकरोमिकम छे पाची सेपिया छे घणी मेडिसेंस चे तरह ते अपत अने PCOS अवे आ बीमारियों शू चे बेहनों मा तेना विशे जनाओं PCOD एटले polycystic ovarian disease अने PCOS एटले polycystic ovarian syndrome तो आँ बनने वचे नूँ डिफरेंस है छे कि polycystic ovarian disease एटले खाली ओवरी माँ सिस्ट थावी अने polycystic ovarian syndrome एटले एटले ए सिस्ट ना लिदे जे हॉर फ्लेच्ट PCOD नू लेट मैनिफेस्टेशन इस PCOS तो PCOD जारे खाली ओवरी माँ सिस्ट होई अने एना लिदे जे हॉर्मोन माँ इंबालेंस आवे अने बीजा पन कंडिशन सुबा थाई जमके insulin resistance थाई, obesity थाई, acne, hair fall, hair thinning, irregular menses तो होई जेनी साथे hair growth आवे अखा बोडी मा चिन उपर, upper lip उपर, male pattern of hair growth जेने के वाई हर्स्यूटिजम अने लेटर ओन मेटाबॉलिक डिसीज़ एड थाई अन्याकारने जेमके diabetes चे, high blood pressure चे, cardiac diseases चे तो आ जे PCOD छे एना लिदे जे आखो syndrome डेवलप थाई एने PCOS के वाई जे बिल्गुल तमें आजे एना जे लक्षणों के ना ते खरेकर खुब जानवा लाया काता, मने तेमा थी बेवस्तू बहुज महत्वानी लागी, एक तो hair fall थाओने बीजी बाजू, male pattern वाली जे तमें वाद करी के चेहरा पर ने दाडी मूचनी जग्याए वाल उगवा परी स्थिती ओभी थाए छे एक्स्ट्रा ग्रोथ जे थाए वालनों फेस उपर अज खासकरी ने डॉक्टर इतलबे ने कोई प्रमाने तो एमा अमारी पासे एक्सेसिव हैर ग्रोथ नी मेडिसिन्स छे अने यह में आपता हुए छे अने कारणे हैर ग्रोथ नी जे एक्सेसिव हैर ग्रोथ हमारा प्रमाने एक साइकोटिक सिंड्रोम चे अज बादी जे जरे पीरेड्स रिलेटेड जरे समस्याव सर्जाती तो पीरेड्स सिवाही ना बाकी ना चे दिवसों छे त्यारे केवी एक्सरसाइज जो बेनो करे तो तेने उप्योगी थाई शके एक्सरसाइज गम्मे करे उप्योगी थाशे एकले करवी बहुच बहुत बहुत वनी चे जो आइडियली करवी हॉए तो एक ट्रेंड परसन हॉए एना गाइडन्स माज करवी जो ये इनिशिली सो एट यू लर्न दो मूव्मेंस प्रॉपर्ली अने एक्सरसाइज माटे थ अने बिल्ड थाई ए छे जे एंटी ग्राविटी जे वेट्स नी साथे करे अथमां मशीन पर करे ए बदी एक्सरसाइज अने त्रीजू छे फ्लेक्सिबिलिटी जम्के योगा छे अने स्ट्रेचिंग छे ए बदू तो आ त्रोने एक्स त्रोने फॉर्म ओफ अने एक दिवस फ्लेक्सिबिलिटी एक इस्ट्रेचिंग नो पन राख वो जोई है तो आथ हमारू आइडियल वर्क आउट थाई डॉक्टर हेतल बिन मने फरीक प्रश्न तमने पूछानू मन थाई जारे मासिक समस्या जे होई जे मासिक संबंधी जे समस्या होई तेने ज जे मासिक नी समस्या एक एंडोमेट्रियोसिस नाम नू जे में त्यारे खुबज बदी रहे लो प्रॉब्लम छे एनी पन निशानी होई शके एटले आ प्रॉब्लम पन एवो छे पीसी ओएस नी जे मत जेनू कोई ऐस सच ट्रीटमेंट ना थी पन एने टाइम सर चेक मारा बहुज महत्वानू छे तो आ बदा जे पीसी ओएस चे एंडोमेट्रियोसिस चे आ बदा नी अर्लियस्ट साइन इस मेंस्ट्रॉल इरेगुलारिटी एन मेंस्ट्रॉल प्रॉब्लम्स तो आ वस्तुनू जो अर्ली डाइग्नोसिस थाई अने अर्ली ट्रीटमेंट थाई आगर जता प्रेग्नेंसी रिलेटेड कॉंप्लिकेशन्स अने लेटोर ओन घणा बदा कॉंप्लिकेशन्स ने पन आपड़े अटकावी शक्ये बिल्कुल चले डॉक्टर स्निहावें अमारा दर्शक मित्रों मां टेक कोई संदेश अने त्यार बाद डॉक्टर हेतल बेड कासकरी ने आपने जे शरुवात मां बाद करी के नूट्रीशन बहुँझ इंपोर्टन्ट भाग भजवे छे आजकाल नी टीनेज मां जे फास्ट फूड खावानी टेओ पड़ी गी छे एमां ती आपने पाच्वावावू पडशे अने आपने मैक्रो माइक्रो नूट्र कार्बाइड फैट अनू बालेंस डायेट फ्लस वेटामिन्स अने मिनरास अनू कॉंबिनेशन अने ये व्यावस्थित जो खौराक मैडमे जे वात करी ए प्रमाणे नी रगूलर एक्सराइज आनू जो अपने संतुलन जाडवीशू तो दे टूडे ना घना बदा अने स्क्रीन अक्टिविटी एटलो बदू प्रोलांग थाई जाई चे के रातना उंग डिस्टर्ब थती होई चे अने शॉट थती होई चे तो स्लीप अलसो इस वेरी वेरी इंपोर्टन कांट के स्लीप दरम्यान जहर्मों नू अक्क्यू रेगुलाराइजेशन थतू हो आँपी द horrुकी मरा तने म Communication का होई चे नंग समस्याए जिन मंट भरी मह tad चे तेना विशे नी होई जे जीत वरी माहीती मिलवी छे अने जे मैं शर्वात माज वाद करी के बेनों अमेशा पोता ना स्वास्ते प्रत्य जागरूत थवानी जरू छे माबापे पोता नी टीनेज जे चोकर योचे तेमने योग्य शिक्षन जे छे खास करीने मासिक संबंधी जे वात हो छे तेनू शिक्षन जरूर छे जे माँ खास करीने डाइट अने कसरत्न अने छेले जे वात करीते उंग उंग बहुज जरूर योचे तो दर्शक मित्रों आजना एपिसोड मां बस आटलोज फरी मली शू एक नवा विशे साथे त्या सुरी रजाप्शो नमस्कार